अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। हमने पिछले मॉड्यूल में Cost-Benefits Analysis की बात की। ऑनेस्टली मुझे तो थ्योरी में भी ये मुश्किल लगता है, लेकिन luckily I came across a case study, एक सोशल इम्पैक्ट ऑर्गेनाइजेशन जो है वो किस तरह अपनी सोशल सर्विसेज का Cost-Benefits Analysis करती है। मैंने सोचा उसको आपसे शेयर कर लें, शायद आप बेहतर तौर पर उस कॉन्सेप्ट को समझ सकें, इस अप्रोच को यूज़ करने के काबिल हो जाए। गिव बैक गेट बैक एक फिलैंथ्रोपिस्ट ऑर्गेनाइजेशन है, एक Social Entrepreneurship ऑर्गेनाइजेशन है जो कि न्यूयॉर्क में जो एट रिस्क यूथ है उनको वॉलंटियरिज्म की तरफ माइल करते हैं। एट रिस्क यूथ से मुराद यंग लोग जो ड्रग्स में इन्वॉल्व हों या वायलेंस या स्ट्रीट क्राइम्स, घर से भागना और इस तरह के एंटी सोशल बिहेवियर्स जो हैं उनमें या तो इन्वॉल्व हों या उनके इन्वॉल्व होने का डर हो। इस ऑर्गेनाइजेशन का जो मिशन है वो इन लोगों को उस रिस्क के बाहर लाना और उनको एक कंट्रीब्यूटिंग शहरी बनाना जो कि माशरे में वैल्यू एडिशन कर सकें वो, और साथ साथ न्यूयॉर्क सिटी इतना बड़ा शहर है जहाँ जितने भी डिपार्टमेंट हों गवर्नमेंट की सर्विसेज कम हो जाती हैं, तो कम्युनिटी सर्विसेज के लिए वॉलंटियर्स क्रिएट करना, वॉलंटियर्स जो है वो पैदा करना, ये एक टू फोल्ड मिशन उनका था। अब जो जी GBGB है उसको अपने मिशन को अकम्प्लिश करने के लिए उसने जो तरीक़ाकार इख्तियार किया उसमें सबसे पहले तो उन्होंने बहुत सारी फंडिंग स्ट्रीम्स मुख्तलिफ़ रखी। ज़ाहिर है ये ऐसा काम है जिसमें बहुत सारी सब्सिडीज़ या डोनेशन इन्वॉल्व है, लेकिन उन्होंने किसी एक डोनर पर भरोसा नहीं किया। उसमें कम्युनिटी से छोटे छोटे डोनेशंस लेने से लेके बड़े डोनर्स को ग्रांट्स के लिए लिखने तक और गवर्नमेंट से फंडिंग लेने से लेकर जो ऑर्गेनाइजेशन वॉलंटियर्स लेती हैं, वॉलंटियर्स की सर्विसेज लेती हैं, उनसे फ़ी फॉर सर्विस तक मुख्तलिफ़ किस्म की उन्होंने अपनी फंडिंग सोर्सेज रखे, उन्हें डाइवर्सिफाई कर दिया। दूसरे नंबर पर उन्होंने अपने ऑपरेशंस को इस तरह डिज़ाइन किया कि कम से कम कॉस्ट हो। मसलन ऑफिस ज़रूरी है कि बच्चे, यंग लोग जिसको हेल्प की ज़रूरत है, जो समझता है कि मेरी लाइफस्टाइल अच्छा नहीं है, अगर मुझे थोड़ी हेल्प मिल जाए, सपोर्ट मिल जाए तो मैं उससे बाहर आ जाऊं, या जैसे जुवेनाइल डिलिंक्वेंट हैं उन्हें लीगल हेल्प चाहिए, या ड्रग एडिक्ट्स हैं उन्हें डिटॉक्सिफिकेशन की फैसिलिटी चाहिए, तो एक ऑफिस ज़रूरी है GBGB का। लेकिन उन्होंने ये ऑफिस किसी पॉश एरिया में, किसी बड़े सोफिस्टिकेटेड से एनवायरनमेंट में नहीं बनाया, बल्कि एक इंतहाई लो इनकम एरिया जो है उसमें एक रूम रेंट किया सिंपली, ताकि कॉस्ट को कम किया जा सके। इसी तरह वो अपने मिशन की जो एडवर्टीज़मेंट और अपनी सर्विसेज को जो प्रोपेगेट करते हैं वो इन काइंड डोनेशन, यानी इलाके में जो एडवर्टाइजिंग एजेंसीज़ हैं उनसे वो कहते हैं कि आप अगर हमें डोनेशन देना चाहते हैं तो आप हमें पैसे देने की बजाय हमारा मैसेज जो है उसे एडवर्टाइज़ कर दें। इसी तरह स्टाफ जो है वो बहुत सारा काम कोशिश करता है कि वो वर्चुअली करे, फ़ोन पर, लैपटॉप पर। और ये गैजेट्स जो हैं अगेन ये इन काइंड डोनेशन में वो इकट्ठा करते हैं, पुराने लैपटॉप्स, पुराने फ़ोन्स जिनको मरम्मत करके उनके वाले जो स्टाफ है वो यूज़ कर सके। ये लोग जो हैं वो यूथ को, यूथ ख़ुद भी इनको अब कांटेक्ट करते हैं, लेकिन ये यूथ को अप्रोच करते हैं। कहीं कोई यंग आदमी जो है स्कूल के बाहर लड़ता झगड़ता पाया जाए तो GBGB का स्टाफ जो है उसको अप्रोच करता है। लोकल पुलिस स्टेशन में अगर कोई जुवेनाइल यंग बच्चा जिससे कोई क्रिमिनल एक्टिविटी हो गई है, कोई ऑफेंस हो गया है, उसको ये अप्रोच करते हैं। इसी तरह स्ट्रीट क्राइम्स में जो लोग इन्वॉल्व हैं ये पुलिस स्टेशन से राब्ता रखते हैं। तो इन्होंने अपना Cost-Benefits Analysis अपनी सर्विसेज का कैसे किया, अपना इम्पेक्ट जो है उसको कैसे मेजर किया। अब जो कॉस्ट है वो तो किसी हद तक सिंपल है कि उसमें ऑफिस का रेंट है, उसमें स्टाफ हायरिंग है जो प्रोफेशनल क्वालिफाइड जैसे साइकोलॉजिस्ट है या जैसे काउंसलर है या लॉयर की सर्विसेज अगर चाहिए हों, तो ये वाली जो चीज़ें हैं ये उसमें उनकी कॉस्ट हैं। और ज़ाहिर है ये मोनेटाइज्ड हैं, आप जो ऑफिस का रेंट है वो भी रुपयों में या डॉलर्स में तय कर सकते हैं। आप सैलरीज़ जो हैं उनको भी कॉस्ट उनकी कर सकते हैं मोनेटाइज टर्म्स में। लेकिन जो बेनिफिट साइड है वो थोड़ी ज़्यादा ट्रिकी थी इस केस में। सो उन्होंने उसको कैसे मोनेटाइज किया? एक बच्चा जो जिसका पुलिस केस बन रहा है, अगर वो पुलिस केस चले, प्रोसिक्यूशन हो, तो उस पर कितना ख़र्चा आता है ऑन एवरेज। उसमें स्टेट का ख़र्चा, स्टेट प्रोसिक्यूटर का, डिफेंडर का ख़र्चा जो कि अमूमन स्टेट ही प्रोवाइड करती है ऐसे केसेस में, पेरेंट्स को जो ट्रबल होती है, उस यंग पर्सन जो है उसकी जो क्लासेस मिस होती हैं या काम छूट जाता है, उन्होंने उन कॉस्ट को जमा किया। सो ऑन एवरेज इस तरह के एक केस का ख़र्चा से तीन सौ डॉलर है।
और अगर वो साल में दस ऐसे बच्चे जो हैं, यंग लोग हैं, उन्हें बचा सकते हैं कि उनके अगेंस्ट प्रोसिक्यूशन हो, तो वो उन बेनिफिट्स को जमा कर लेते हैं तीन सौ से ज़रब दे के। इसी तरह अगर कोई यंग लोग जो हैं वो ड्रग्स में इन्वॉल्व हैं तो वो बेनिफिट उसका कैसे जो है उसको, उसकी कॉस्टिंग कैसे करेंगे, उसे मोनेटाइज कैसे करेंगे। वो ड्रग की जो प्राइस है ऑफ कोर्स वो तो होगी, लेकिन उससे जो हेल्थ इम्पेक्ट हो रहा है, साइकोलॉजिकल इम्पेक्ट हो रहा है, साइकोलॉजिस्ट की जो फ़ी देनी है, डिटॉक्सिफिकेशन की जो फ़ी देनी है, वो उन चीज़ों को एक तरह से उन इंडिकेटर्स को मोनेटाइज करके तो वो बेनिफिट जो उन्होंने वो सारा ख़र्चा अवॉइड किया है वो उसको जमा करते हैं। तो जितने यूथ को, जितनी यूथ को, जितने लोगों को उन्होंने रेस्क्यू किया, डिपेंडिंग के उनका केस की नेचर क्या थी, वो वैल्यू वो जमा करते जाते हैं। आप अपनी स्क्रीन पर एक शीट देख सकते हैं, एक स्प्रेडशीट, जिसमें आपके एक्सट्रीम लेफ़्ट हैंड साइड पर कॉस्ट्स हैं GBGB की। उसमें मुख्तलिफ हेड्स दिए हुए हैं, जैसे मैंने कहा कि रेंटिंग है ऑफिस की, स्टाफ की सैलरीज़ हैं, बच्चों को या यंग लोगों को रेस्क्यू करने पे जो ट्रांसपोर्टेशन वगैरह का ख़र्चा आ सकता है, वो चीज़ें जमा की हुई हैं। दरमियान में जो कॉलम है उसमें बेनिफिट्स को किया मोनेटाइज किया हुआ है। उसमें नंबर ऑफ़ यूथ जो है जिनको रेस्क्यू किया गया, उनके अगर प्रोसिक्यूशन होती तो कितना ख़र्चा आता पर केस और उसको मल्टीप्लाई करके नंबर ऑफ़ यूथ से। इसी तरह ड्रग एडिक्ट्स या वायलेंस के केसेस जो हैं उनको करके उन्हें जमा कर दिया गया है। इस बेनिफिट वाले कॉलम के नीचे तीसरा स्टेप है जहाँ पे जो आपकी इधर कॉस्ट हैं उन्हें इस बेनिफिट से माइनस किया गया है। आपके राइट हैंड पे लोअर साइड पे जो नेट बेनिफिट है वो दिखाया गया है कि GBGB का जो ख़र्चा है तकरीबन अराउंड पचास हज़ार डॉलर और जो उसको बेनिफिट हो रहा है इन एक्टिविटीज़ को करने से वो तकरीबन साठ सत्तर हज़ार डॉलर या जो भी अमाउंट है वो उसमें से निकाल के तो उनका नेट बेनिफिट बॉटम पे राइट हैंड साइड पे शो किया गया है। ये वो इनोवेटिव तरीका है जिससे आप सोशल इश्यूज़ का Cost-Benefits Analysis कर सकते हैं।